हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं एक बार दोबारा से आपके अपने चैनल Vivek Rana Stocks पर दिल से। अगर आप चैनल में नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल को दबाना ना भूलना ताकि आप हमारे सभी के सभी नोटिफिकेशन रिसीव कर पाओ। सबसे पहले साथ में Telegram, Twitter, इंस्टा फॉलो कर सकते हो, लिंक्स आपको नीचे मिल जाएंगे। तो दोस्तों आ, बात करूंगा एक ऐसे शेयर के बारे में जिसके बारे में बहुत लोगों ने नीचे कमेंट तो करते थे लेकिन मैंने कभी कवर नहीं किया स्टॉक के बारे में। चलिए आज बात करते हैं एफएल इंडिया स्टॉक के बारे में। काफ़ी बेहतरीन स्टॉक मुझे लग रहा है, ठीक है। 2020 से स्टॉक ऑलरेडी काफ़ी अच्छी रिटर्न दे चुका है। जैसे आपको पता है जो स्टॉक का काम है मोबाइल एडवर्टाइजिंग का काम है, ठीक है। तो इसका जो मेनली काम है एल्गो से रिलेटेड है। आपको पता है एल्गोरिथम्स कितनी इंपॉर्टेंट है। अगर आप फ्यूचर में जो यूज़ है मोबाइल का वो कितना ज़्यादा होने वाला है और हो भी रहा है, ठीक है। अभी करंटली बहुत लोग मोबाइल प्लेटफॉर्म को यूज़ कर रहे हैं, एप्लीकेशंस यूज़ कर रहे हैं। इसका मतलब जो ये कंपनी है मेनली काम इनका मोबाइल एप्लीकेशन आप बोल सकते हो, डेवलपमेंट का काम है, साथ में एडवर्टाइजिंग का काम है। तो भाई डेफिनेटली फ्यूचर इसी का है। एंड ऑलरेडी ये चीज़ प्राइस में मुझे लगता है डिस्काउंट हो चुकी है। 2020 से स्टॉक ऑलरेडी आठ सौ रुपये से ऑलमोस्ट आज की रेट में चार हज़ार रुपये तक जा चुका है, काफ़ी ऊपर तक भाग चुका है। लेकिन फिर भी कंपनी के जो प्रॉफिट्स है वो अभी भी काफ़ी शानदार आ रहे हैं। अभी क्यू फोर के नतीजे एफएल इंडिया के रिवील किए गए लास्ट डे और काफ़ी अच्छे नतीजे आए। छप्पन करोड़ के आसपास का प्रॉफिट स्टॉक ने दिखाया है, कंपनी ने दिया है। तो देख लेते हैं भाई कि मैं क्यों कह रहा हूँ Reliance को छोड़ो, इस एफएल इंडिया स्टॉक को Buy करो जब तक स्टॉक इस प्राइस के ऊपर है। एक प्राइस बतलाऊंगा, जब तक इसके ऊपर सस्टेन करता है तो आप स्टॉक को होल्ड कर सकती हो। अगर आपने स्टॉक को होल्ड कर रखा ऑलरेडी तो आप स्टॉक को होल्ड करो, कोई दिक्कत नहीं है। जितना नहीं डिप मिले, डिप मिले मतलब एक अच्छे बॉटम में मिले, मतलब आर एस आई जब आप बोल सकते हो कि एक अच्छा खासा आर एस आई फोर्टी फिफ्टी के रेंज में हो, आप स्टॉक को Buy करके चल सकते हो। अभी करंटली जो स्टॉक का आर एस आई है वो ओवरबोट जोन में, इसका मतलब स्टॉक में डेफिनेटली कुछ ना कुछ सेल ऑफ देखने को मिलेगा और लास्ट कुछ मंथ में वो हमें देखने को मिल रहा है। तो डेफिनेटली नीचे अगर आप स्टॉक को Buy करते हो तो आपको प्रॉपर एक स्टॉप लॉस मेंटेन करना पड़ेगा और दोबारा से अगर आपका एक बार स्टॉप लॉस हिट होता है स्टॉक में तो आप दोबारा से स्टॉक में एंट्री कर सकते हो, ठीक है। एक होता है स्विंग ट्रेडिंग, एक होता है इन्वेस्टिंग। तो अभी स्टॉक इन्वेस्टिंग करने के लायक नहीं है, मेरा ये मानना है। चार हज़ार रुपये के लेवल्स में मिल रहा है और आठ सौ रुपये के प्राइस से ऊपर गया है, तो बात को समझो, ठीक है ना। अगर आपको इन्वेस्टिंग करनी भी है तो आप प्लीज़ एक स्टॉप लॉस के साथ इन्वेस्टिंग करो, अदरवाइज़ काफ़ी बड़ा यहाँ पर आपको आ, वो भी हो सकता है घाटा, राइट। अब देखिए चलो सीधा चार्ट की तरफ एंड कंपनी के प्रॉफिट्स की तरफ, राइट। तो देख लेते हैं भाई मुझे क्या पर्सनली लग रहा है स्टॉक में। सबसे पहले बात करेंगे कंपनी के बारे में, कंपनी का मार्केट कैप क्या है, ठीक है, और क्या अभी चल रहा है। तो आप देख सकते हो कंपनी का मार्केट कैप तेरह हज़ार नौ सौ चौबीस करोड़ के आसपास का, पाँच हज़ार रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। हाई लो आप चेक कर सकते हो, ये रहा ऑल टाइम हाई के आसपास ट्रेड कर रहा है। एंड आर ओ सी दोस्तों देखिए थर्टी नाइन परसेंट के आसपास है और रिटर्न ऑन इक्विटी तो दोस्तों बेहतरीन है, आउट परफॉर्म है। एंड दोस्तों कंपनी आपको डिविडेंड नहीं दे रही है, राइट। अगर बात करते हैं हर स्टॉक में क्या बढ़े तो देख लेते हैं एक बार।
तो दोस्तों आप देख सकते हो, मैं आपको दिखलाया था मार्केट का ये सब बातें हो चुकी है। अब वो नीचे लेके चलता हूँ। दोस्तों आप देख सकते हो कंपनी ने एक अच्छे रिजल्ट्स देख सक दे सकती है। इसका मतलब कंपनी एक अच्छे रिजल्ट दे चुकी है, राइट। एक अच्छा प्रॉफिट कंपनी दे रही है, लेकिन आपको डिविडेंड नहीं दे रही। इसका मतलब वो लॉन्ग टर्म ग्रोथ में इन्वेस्ट कर रही है। और कंपनी में जो लास्ट क्वार्टर में प्रमोटर होल्डिंग थोड़ी डिक्रीज़ हुई है, तो वो भी देख लेते हैं भाई कितनी डिक्रीज़ हुई, कैसे डिक्रीज़ हुई है। अगर बात करते हैं सेल्स की, तो आप देख सकते हो रेवेन्यू बोल सकते हो आप 142 करोड़ की रेवेन्यू देखने को मिली है मार्च 2021 में, और लास्ट ईयर के कंपैरिजन में ऑलमोस्ट डबल आप बोल सकते हो 70 टू 80 परसेंट का जंप देखने को मिला है सेल्स में। ठीक है, अगर बात करते हैं लास्ट क्वार्टर के कंपैरिजन में, तो लास्ट क्वार्टर के कंपैरिजन में सेल्स में कमी आई है। इसका मतलब डेफिनेटली स्टॉक को आपको अभी Buy करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। मेरे हिसाब से मैं अगर आपकी जगह होता तो Buy नहीं कर रहा। टाइटल में तो लिख दिया है, उसको छोड़ो, अंदर जो उसको देखो, नहीं Buy करना चाहिए। लेकिन अगर आप Buy कर भी रहे हो, बहुत जिद्दी लोग हो आप, तो आप एक स्टॉप लॉस लगा के स्टॉक में Buy कर सकते हो, राइट। अगर बात करते हैं ऑपरेटिंग प्रॉफिट, तो दोस्तों आप देख सकते हो चौंतीस करोड़ के आसपास का प्रॉफिट है, जो लास्ट क्वार्टर में थर्टी एट के आसपास था। अगर कंपेयर करते हैं लास्ट एफ आई ट्वेंटी में, तो वो डेफिनेटली डबल ही होगा। ठीक है, अगर बात करें नेट प्रॉफिट की, दोस्तों देख सकते हैं नेट प्रॉफिट काफ़ी अच्छा है स्टॉक का, उनसठ करोड़ के आसपास का प्रॉफिट देखने को मिला है और इकतीस करोड़ के आसपास का लास्ट क्वार्टर में था। इसका मतलब कंपनी का जो अर्निंग पर शेयर है वो लगातार बढ़ रहा है, तो भाई डेफिनेटली आप स्टॉक को Buy करके चल सकते हो, अब तो चल सकते हो। या ऊपर तक तो हमें दिख रहा था कि नहीं Buy करना है, क्योंकि भैया जो सेल्स हमें दिखा रहा था हमने उसके बेसिस में बोला, लेकिन यहाँ पर कहानी कुछ अलग है। नेट प्रॉफिट में कंपनी का नेट प्रॉफिट काफ़ी शानदार है। अगर आप लास्ट क्वार्टर से भी कंपेयर करते हो तो काफ़ी ऑसम है, और लास्ट ईयर से करोगे तो, तो भाई तब तो डबल ट्रिपल हो रखे हैं। ठीक है, अब बात करते हैं ईयरली प्रॉफिट कैसे, दोस्तों आप देख सकते हो हाल फिलहाल के दिनों में इसका आईपीओ आया है तो काफ़ी पुराने प्रॉफिट्स नहीं होंगे। एंड दोस्तों देख सकते हो 517 करोड़ के आसपास का एफ आई ट्वेंटी वन में प्रॉफिट हो चुका है। नेट प्रॉफिट की मैं बात करता हूँ तो 135 करोड़ के आसपास का प्रॉफिट स्टॉक ने दिया है, कंपनी ने दिया अभी तक। लास्ट क्वार्टर में, लास्ट ईयर में छियासठ करोड़ के आसपास का प्रॉफिट था। अगर बात करता हूँ बैलेंस शीट की, तो रिजर्व कंपनी के बाद 333 करोड़ के आसपास का, साथ में लोन एक सौ उन्नीस करोड़ के आसपास का धीरे धीरे कंपनी लोन ले रही है, और भी हो सकता है देखो, ठीक है। और अगर बात करते हैं कैश फ्लो, तो कंपनी का कैश फ्लो नहीं है। साथ में शेयर होल्डिंग पैटर्न की मैं बात करता हूँ तो 62% के आसपास मालिकों का पैसा लगा है। एंड एफ I I की होल्डिंग दोस्तों देख सकते हो 17% के आसपास है। मतलब दिसंबर क्वार्टर में किसने बेचा, एफ I I ने आ, बाल को Buy तीन परसेंट Buy किया है और आपके जो प्रमोटर्स हैं उन्होंने बेचा। इसका मतलब बहुत बढ़िया भैया, कम से कम जो होल्डिंग है प्रमोटर्स की वो एफ I I के पास जा रही है। ठीक है, प्रमोटर्स ने जो होल्डिंग होल्डिंग बेची है वो एफ I I के पास गई है, ना कि हमारे रिटेल के पास गई है। एंड फोर्टीन और आप देख सकते हो एट परसेंट के आसपास हमारे डी I I का पैसा लगा था, अब उन्होंने सिक्स परसेंट के आसपास प्रॉफिट बुकिंग कर ली है, मतलब थोड़ा बहुत एक दो परसेंट का प्रॉफिट बुकिंग किया है। साथ पब्लिक की होल्डिंग दोस्तों देख सकते हो तेरह परसेंट के आसपास है, राइट। ज़्यादा बड़ी होल्डिंग पब्लिक की नहीं है। अगर बड़ा बात करता हूँ किसकी होल्डिंग है दोस्तों, आप देख सकते हो एक बड़ा नाम है फोर परसेंट तो इन्हीं की होल्डिंग है। रिटेल की होल्डिंग इसमें मात्र आई थिंक बहुत कम होगी, ठीक है, एक दो परसेंट के आसपास भी मात्र होल्डिंग होगी रिटेल की। इसका मतलब ओवरऑल स्टॉक मुझे काफ़ी पसंद आ रहा है प्रॉफिट के हिसाब से। अब बात करते हैं स्टॉक के चार्ट के हिसाब से हमें क्या लग रहा है, तो चार्ट एक बार देख लेते हैं कि चार्ट हमें क्या कहने का प्रयास कर रहा है। जैसे मैंने आपको शुरू में बताया था स्टॉक अभी ओवरबॉट जोन में ट्रेड कर रहा है अस्सी। आपको याद होगा सुबह मॉर्निंग में मैंने एक वीडियो बनाया था, उस वीडियो में मैंने आपको क्या बताया था कि आर एस I के के मदद से आप कैसे कि स्टॉक में प्रॉफिट बुक कर सकते हो, एग्जिट कर सकते हो, ठीक है। तो मैंने वो वीडियो बनाया था, अगर आपको उस वीडियो का लिंक चाहिए तो भाई ये वीडियो को शेयर कर दो फेसबुक में, और शेयर करने के बाद मैसेज कर दो मुझे Telegram, ट्विटर या व्हाट्सएप में। व्हाट्सएप तो नहीं है, इंस्टाग्राम में कर देना, लिंक आपको नीचे मिल जाएगा। डायरेक्ट मैसेज कर देना, स्क्रीनशॉट के साथ करना, तभी लिंक मिलेगा, अदरवाइज़ नहीं मिलेगा, ठीक है। उसमें बहुत क्लियर बताया था कि ये स्टॉक नीचे क्यों गिरेगा, तो आप चाहो तो लिंक देख सकते हो। अब बात करते हैं पर्टिकुलर अभी स्टॉक के बारे में कि अभी स्टॉक में क्या करना है। दोस्तों देखिए, अभी स्टॉक एक साइकिल में ट्रेड कर रहा है, लगातार स्टॉक नीचे गिर रहा है, ठीक है। हमें बहुत क्लियर दिख रहा है कि स्टॉक का जो साइकिल है नीचे की तरफ जा रहा है। तो आप दो काम कर सकते हो, अगर आपको बहुत सेफ प्ले करना है, रिजल्ट अच्छे आए नो डाउट, लेकिन अगर आपको बहुत सेफ प्ले करना है, आप चाहते हो कि मेरा पैसा ट्रैप ना हो स्टॉक में, तो यहाँ जब तक ये क्लोज नहीं करता इसके ऊपर, इस चैनल के ऊपर आप स्टॉक को Buy मत करना। अगर आप बहुत जिद्दी हो, Buy करना चाहते हो तो भाई कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन स्टॉप लॉस लगा लेना पाँच हज़ार पचास का बस, ठीक है। मात्र दो सौ तीन सौ रुपये का स्टॉप लॉस लगा लेना, तीन सौ रुपये का स्टॉप लॉस लगा लेना, आप स्टॉक को होल्ड कर सकते हो। अगर ये स्टॉप लॉस हिट हो गया, मान लो ये स्टॉक इसके नीचे अगर इसे क्लोज कर देता है एक कैंडल, तो भाई ये स्टॉक बहुत बुरी तरीके से नीचे की तरफ नीचे गिर सकता है, बहुत बुरी तरीके से, क्योंकि वीकली R S I eighty plus जा रखा है और मंथली भी भैया मत पूछो मंथली का भी क्या हाल है। इसलिए कह रहा हूँ अगर ये इसके नीचे क्लोज कर देता है पाँच हज़ार पचास के आसपास, तो स्टॉक डेफिनेटली काफ़ी बुरी तरीके से गिर सकता है, ठीक है। बात करते हैं भाई लास्ट डे स्टॉक में कैसा परफॉर्मेंस रहा, मतलब एनएससी में कैसा डेटा लेके गए लोग घर, तो भाई सिक्सटी टू परसेंट के आसपास का निकल के आता है, मैं आपको दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं एफएल इंडिया लिमिटेड का मैंने पूरा डेटाबेस खोल लगा है यहाँ पर। एंड अगर आप ध्यान से देखोगे तो 52 परसेंट के आसपास की क्वांटिटी ट्रेड की गई, उसमें बत्तीस परसेंट के आसपास, आई मीन बत्तीस हज़ार क्वांटिटी लोग घर लेके गए, ऑलमोस्ट सिक्सटी टू परसेंट के आसपास निकल के आता है, ठीक है। तो काफ़ी अच्छा नंबर है, लेकिन उसको आपको मैंने बताया ना कंपनी के रिजल्ट काफ़ी अच्छे हैं, नो डाउट, ठीक है। कंपनी आप देखते हैं, ठीक है। साथ में दोस्तों बोल देना चाहता हूँ कंपनी का जो चार्ट है हमें बहुत संकेत दे रहा है कि स्टॉक नीचे गिर सकता है, लेकिन मैंने आपको बताया ना अगर पाँच हज़ार पचास के ऊपर जब तक स्टॉक है आप स्टॉक को दबा के Buy करो, लेकिन पाँच हज़ार पचास टूटते ही स्टॉक से भाई कल्टी मार लेना, शॉर्ट टर्म के लिए कल्टी मार लेना, लॉन्ग टर्म के लिए स्टॉक अच्छा है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। शॉर्ट टर्म में स्टॉक आपको डेफिनेटली फिर नीचे के लेवल दिखा सकता है। अगर पाँच हज़ार पचास तोड़ा, अगर नहीं तोड़ा तो भाई ऊपर के लेवल्स आपको दिखेंगे, छः सात हज़ार रुपये टारगेट तो आपको ऐसी स्टॉक दिखा देगा ये, क्योंकि भैया कंपनी का जो बिजनेस है काफ़ी बहुत ज़बरदस्त बिजनेस है और मेरे ख्याल से ये इस एक, एक ही स्टॉक होगा जो ये काम करता है इतने बड़े लेवल में, ठीक है। मैंने बताया ना एल्गोज़ का और साथ में मोबाइल डेवलपमेंट का काम, भैया मोबाइल एप्लीकेशन प्लेटफॉर्म, बहुत सारी चीज़ें काम करता है और साथ में आप बोल सकते हो इन शॉर्ट ऑफ ये एआई का काम करता है, ठीक है। एल्गो इंटेलिजेंस, एल्गो इंटेलिजेंस का काम करता है। तो भाई मेरे हिसाब से आप जिन, जिनको नहीं पता है एल्गोरिथम्स, आप भाई एक बार गूगल कर लेना, आपको पता चल जाएगा एल्गो क्या होता है, ठीक है। तो मैं वीडियो समाप्त करता हूँ और अच्छा लगा तो लाइक कर देना, शेयर कर देना। अगर आपको उस वीडियो का लिंक चाहिए जो मैंने वीडियो में मेंशन किया था कि वो लिंक जिसके आपसे आप पता कर सकते हो कि कहाँ पर एग्जिट करना है और कहाँ पर स्टॉक को प्रॉफिट बुकिंग करनी है। तो उस वीडियो को समाप्त करता हूँ, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो।